तंबाकू किसी भी रूप में हो घातक है, लेकिन गुटखा बंदी का समर्थन करने वाले गिरवी रखने वाले जर्दा बंदी के खिलाफ है। paan shop owners के अध्यक्ष कृष्णा ने चिंता व्यक्त की कि जर्दा चबाने से कैंसर होता है, इस प्रकार से उन्हें गुमराह करना गलत है। हमारे संवाददाता शालीमार का कृष्णा से आमना सामना है, जो सवाल कर रहे हैं कि शराब पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया जा रहा है, जो लोगों के स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा रही है।
दोस्तों, आज हम लोग एक गंभीर मुद्दे पे चर्चा करने जा रहे हैं। जब गुटखा बैंड हुआ तो सभी लोगों ने अपना सहयोग दिया, लेकिन जब जर्दे को बैन किया जा रहा है तो किसी ने भी अपना सपोर्ट या अपना सहयोग नहीं दिया। किस लिए नहीं दिया? तो आइए हम जानते हैं सार से कि किसी का भी सहयोग ना मिलने के कारण भी वो किस तरह के कदम उठा रहे हैं और आगे वो क्या कार्रवाई करेंगे सपोर्ट नहीं मिलने के बाद भी। नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार। ये देखिए, गुटखा बैन करने के लिए जो सरकार अभी नहीं बल्कि 20 साल पहले से चंद्रबाबू नायडू जी की सरकार में जियो आया था और अटल जी के ज़माने से जियो चलते आ रहा। वो गुटखा पहले से ही बैंड है। अभी इसी वक्त ऐसा हो गया, गुटखा को बैन लगा दिए हैं, किसी किसी दुकान में भी नहीं है। हम लोग इसके पोस्टर्स भी लगाए हैं दुकानों में पूरे, ताकि गुटखा ना बेचे आप लोग। अब रही बात है तो पान में डालने वाला जर्दा, गुटखा बोले तो गुटखे के अंदर दो पैकेट, एक पैकेट के अंदर निकोटीन और साथ में निकोटीन और ज़्यादा सब मिलता है, उसमें कैंसर होने के ज़्यादा संभावना है। इसी वजह से हम लोगों ने उसको बैकआउट कर दिया। अब पान वाला जर्दा जो है वो च्यूइंग टोबैको जो चाप के खाते हो पत्ता होता है, उसमें निकोटीन कम होता है, भले उससे भी नुकसान हो रहा है, लेकिन कई ये टोबैको का इंडस्ट्री जो है पूरी भारत में 65% करोड़ रुपीस वो पर डे लोग है सो रेवेन्यू देते हैं। क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनियों का नाम लेना नहीं, नहीं चाहता हूँ, लेकिन पान में इस्तेमाल होना ज़र्दा हमको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी हमारा कारोबार ये गुटखा भी बैंड हो गया ना, अभी कारोबार ठप हो गया। क्योंकि दूसरे पान में, पान का कारोबार ठप होने की वजह यह है कि सुपारी में जीएसटी, कत्थे में जीएसटी और कई मसाले जो है इसमें जीएसटी लगने से और पान का सेल भी कम हो गया है। लेकिन मैं अभी आने वाले दिनों में कुछ मैन्युफैक्चरर्स, रिटेलर्स वगैरह, होलसेलर्स वो हाई कोर्ट में रीट चल करे हैं, स्टे मिला है, काम चल रहा है। अभी पान का ज़र्दा अगर खुला रखी तेलंगाना सरकार हो या भारत सरकार हो, मैं उनसे अपील करता हूँ कि ये गरीब पान वाले देश में और बल्कि तेलंगाना में 1,25,000 ज़ायद फैमिली वाले यहाँ पर तेलंगाना में है, उनके रोटी रोजी पे असर पड़ रहा है। एम्प्लॉयमेंट भी नहीं है हम लोगों को, हमारे बच्चों को पढ़ाने को मुश्किल हो रहा है, किराया ज़्यादा है, लाइट के बिल बढ़ गए हैं, रेंटल ज़्यादा हुआ है, टैक्सेस है, लाइट के बिल बनना हमको मुश्किल हो रहा है। सिर्फ पान का जर्दा जो है, पान में इस्तेमाल होने वाला जर्दे को खुला रखे तो बेहतर रहेगा, हमारी रोटी रोजी बरूर चलेगी। लेकिन गुटखा हम आज भी नहीं बेचेंगे। अब यह है कि टोबैको इंडस्ट्रीज जो है बड़ी इंडस्ट्रीज है पूरे हिंदुस्तान में, जैसे कि बाहर से अभी आ रहे हैं सिगरेट, यानी जापान का, कोरिया का, बांग्लादेश से आते वो 2 नंबर का सिगरेट है, उससे कैंसर उसी से ज़्यादा हो रहा है।
वो इम्पोर्टेड सिगरेट की बात हो रही, हमने यहाँ रखा है दुकानों में लगा कि इम्पोर्टेड सिगरेट है, ये नहीं बेचना करके हम बताएं, इससे ज़्यादा हो रहा है। और इंडिया के जो सिगरेट्स आते हैं, होता है कैंसर, नहीं बल्कि नहीं, छोटे छोटे बच्चों को होता है, छोटे बच्चे पैदा होते हैं उनको कैंसर, लेडीज़ कैंसर, बहुत सारे कैंसर्स है। लेकिन इसका भी एक कारण है कि टोबैको का कैंसर हो रहा है, नहीं बल्कि नहीं बोल रहे हैं। लेकिन हम एहतियात करेंगे, आने भी आने वाले दिनों में भी ये इंपोर्टेड सिगरेट है या गुटखा है, हम नहीं बेचेंगे। सिर्फ पान वाला जर्दा हमें खुला रहा तो बेहतर रहेगा, हमें रोटी रोजी चलेगी। एम्प्लॉयमेंट का मसला है, मोदी जी से भी और तेलंगाना सरकार से अपील करते हैं कि एम्प्लॉयमेंट के लिए हमारे बारे में सोचें, कुछ बैंक लोन्स के बारे में सोचें। आने वाले दिनों में ये परिवार हमारा धीरे चलते रहेगा। नमस्कार, धन्यवाद।
आपका मेन मोटिव क्या है? ये गुटखा या जर्दा खाने से कैंसर हो रहा, बीमारियां फैल रहे।
गुटखे से बहुत ज़्यादा है मैडम, गुटखे से ज़्यादा इसमें है कि इसमें निकोटीन, जर्दा और कुछ केमिकल्स मिलाते हैं जिससे उससे छाले जाते हैं, उससे कैंसर होने का है। पान का क्या है, खाए और थूक देते हैं, क्योंकि 400 साल से पान का ज़्यादा काम चलते आ रहा। पान का पत्ता होता है, वो थोड़ा सेंट होता है उसमें, निकोटीन कम रहता है उसमें। क्योंकि आप देखिए, कोई जर्दे का डब्बा लीजिए, 1939 से एक कंपनी है हिंदुस्तान में जिसका नाम बाबा जर्दा, वो आज तक बेच रहे हैं। जब दस रुपये का डब्बी थी, आज सात सौ चालीस रुपये पचास ग्राम का डब्बा है। हम लोग पान वो दस रुपये में बेचते हैं। लेकिन है, हम यही नहीं कर रहे कि कैंसर नहीं होता, बल्कि कैंसर होता है, लेकिन वो वो सिगरेट, वो टोबैको के जो पहले के थे उससे कम, ये इम्पोर्टेड सिगरेट से कुछ ज़्यादा है और गुटखे से है। दो चीज़ से हम मना करेंगे, बाकी का सब है सो हमारे लिए ज़रा ख्याल रखें तेलंगाना सरकार कि हमारे पान वाले गरीब भाई लोग जितने भी है रेडी पट्टी में बैठे हैं, उनकी रोटी रोजी चलते रहे। नमस्कार, धन्यवाद।
तो आप तेलंगाना सरकार से गुहार लगा रहे कि आपकी मांग को पूरा किया जाए, चाहे वो सेहत पर्पस हो या गुटखे के हो या कोई भी विषय हो।
बिल्कुल बिल्कुल सही। नहीं, पान वाले को, पान वाले जर्दे के ऊपर भी ज़्यादा ध्यान है हमारा, बाकी कोई चीज़ को हम लोग डिमांड नहीं कर रहे हैं सरकार से। पान का जर्दा जो पान में डाल के इस्तेमाल होगा वो खा के थूक देते हैं। एक दिन में क्या है, चार पाँच पान एक आदमी खाता है, दो रुपये, सात रुपये, पचास रुपये का पान रहेगा। गुटके बड़े बड़े महंगे हो गए, गुटके में निकोटीन ज़्यादा, उससे छाले आते हैं, वही ज़्यादा कैंसर है। आप पूरी कहीं भी हिंदुस्तान में किसी कैंसर हॉस्पिटल से पूछिए आप, गुटके का कैंसर है, पान का कैंसर नहीं है। मतलब हमको हमारी जानकारी है, हो सकता है कि आपको और जानकारी होंगी, हम आर टी ए के तरीके कई जगह से मालूमात करें, पान से नहीं। आज भी लोग सौ सौ साल की उम्र है कि पान खाते हैं, कुछ नहीं है, ऊपर वाले का करम है इसका। वैसे तो बारह ट्रेन में बैठे हैं, जिसका स्टेशन है उतर जाते हैं, वैसे कोई बात नहीं है।
तो दोस्तों, अभी आपने देखा पैन एसोसिएशन वालों ने बहुत ही अच्छा मुद्दा उठाया जो जनता के लिए भी लाभदायक है और सरकार के लिए भी लाभदायक है। मैं सरकार से और जनता से गुहार करूंगी कि इनके समस्याओं पे ध्यान दें। मैं शालीमार जायसवाल, कैमरामैन मुरली के साथ।